भारद्वाज हमारे साथ बने हुए हैं। पंडित जी, जिसे आध्यात्म कहते हैं, जिसे स्पिरिचुअलिटी कहते हैं, जिसको लेकर हम तमाम अभी अभी हमने वो जो पैकेज हमारा चला है उसमें भी ये बातें सामने आई है।
जी।
इतिहास में जो कुछ भी हुआ है और बड़ी बड़ी घटनाएं, महाभारत को लेकर के, महाभारत का जो युद्ध हुआ था उससे बड़ा द्वारका, पूरा का पूरा द्वारकाधीश जो पूरा पूरी नगरी थी द्वारका नगरी, वो डूब गई।
जी। डूब गया।
ये सब कुछ हुआ है सूर्य ग्रहण के दौरान। तो ये जो इतिहास है, क्या उसे हमें नहीं समझना चाहिए और उससे जोड़ करके आज को नहीं देखना चाहिए?
निश्चित रूप से, क्योंकि शास्त्र जो है हमारे हमारे ऐसे हैं कि जब विज्ञान नहीं था, यानी आज का विज्ञान, तब भी हम इन ग्रहों को बांस की पोंगी से इन ग्रहों की गति को गिन लिए थे। आज भी देखा जाता है, एक बीस रुपए का पंचांग सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण कब होगा इसकी बिल्कुल सटीक जानकारी देता है। तो एक चीज यहाँ पे निश्चित रूप से बेहद आवश्यक है जानना। सूर्या सौर्य मथेंदु उच्च पदबिम, सूर्य और चंद्रमा इस सृष्टि नहीं, जो जहां भी इनका प्रभाव है सूर्य चंद्रमा का, इनके प्रभाव से ही मनुष्य ही नहीं अपितु पूरा जड़ चेतन जीवंत है और ऊर्जा पाता है। सूर्य आत्मकारक होता है, सूर्य सूर्य ऊर्जा कारक है, सूर्य निश्चित रूप से जनक कारक है, पैदा करता है, और जो है चंद्रमा निश्चित रूप से उसका पोषण करता है, जीवंत रखता है। तो एक चीज यहाँ पे जानना बहुत आवश्यक है कि सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण जब होता है तो निश्चित रूप अगर ये पंद्रह दिन के अंदर होते हैं तो क्योंकि चंद्र ग्रहण हुआ है और फिर सूर्य ग्रहण आ गया, चंद्र ग्रहण से मानसिक दुर्बलता उत्पन्न हो जाती है, जिससे डिसीजन लेने में बहुत गलतियां होती हैं।
हम्म।
और जब सूर्य ग्रहण आता है तो निश्चित रूप से सूर्य का प्रभाव है एक तरह से ओज का, तेज का और ऊर्जा का। तो जब आपका मन और ऊर्जा दोनों डाउन होती हैं तो परिणाम बहुत अच्छे नहीं होते हैं। और जो यही प्रभाव पूरी प्रकृति पे अगर पंद्रह दिन के अंदर चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण आता है तो निश्चित रूप से होता है।
बिल्कुल। पंडित विनोद भारद्वाज, यहाँ पर आपसे समझना चाहेंगे, इस वक्त जो पूरे विश्व में हो रहा है, जिसकी चर्चा हम कर रहे थे लगातार, वो अपने आप में वाकई चिंता का विषय है।
जी।
चाहे वो यूक्रेन का मसला हो, रूस यूक्रेन का मसला हो, या फिर अभी इसराइल का मसला हो, हमास लेबनान, तमाम जो युद्ध की स्थिति बनी हुई है, ऐसे में कहीं ना कहीं ये जो खगोलीय घटना होती है और हो रही है इस वक्त जो हम देख रहे हैं, उसे
जी।
आध्यात्म किस तरह से देखता है, astrology किस तरह से देखती है?
देखिए, सबसे पहले तो श्वेता जी एक चीज़ ये निश्चित रूप से स्वीकार करनी पड़ेगी कि जो प्रकृति के माध्यम से जो लिख दिया गया है वो होकर के ही रहता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उसके अकॉर्डिंग देखिए, सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण दोनों दोनों एक ऐसे टाइम पे आए हैं कि युद्ध की स्थिति, युद्ध की सुगबुगाहट आप सभी लोग देख पा रहे हैं।
हम्म।
तो निश्चित रूप से ज्योतिष का यही सिद्धांत है। और यहाँ पे मैं स्पष्ट जो करना चाहता हूँ कि सूर्य जो है ना, वो आत्मकारक है। आत्मचिंतन मतलब लोगों का चिंतन व्यक्ति के व्यक्ति के हृदय से निकल जाता है, मस्तिष्क में लोगों का चिंतन नहीं रह जाता है, मन जो है विचलित हो जाता है।
हम्म। हम्म।
देखिए, एक बात से हो सकता है मनीष जी हमारे हमारी बात को निश्चित रूप से स्वीकार ना करें, लेकिन ज्योतिष का एक सिद्धांत यह भी है, रविंद्र राहु हरि जन्म काले प्राण पयाने च नृपाभिषेचने।
हम्म।
ज्योतिष के माध्यम से कहा गया है राहु और केतु चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण को लगाते हैं। तो यहाँ पे जो विज्ञान के छात्र हैं वो हमारी बात को को जब सुनेंगे तो उनको हंसी आएगी, लेकिन हमारे हमारी ज्योतिष शास्त्र में राहु और केतु को छाया ग्रह कहा गया है और सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण छाया ही है और वो नकारात्मक छाया है।
हम्म। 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 हम्म।
जब वह राहु और केतु की एक तरह से एक तरह छाया, मतलब चाहे पृथ्वी की छाया हो, चाहे सूर्य की छाया हो, चाहे चंद्रमा की छाया हो, जब जब सूर्य और चंद्रमा के ऊपर आती है तो वहां से नकारात्मक प्रभाव निश्चित रूप से पृथ्वी पे आता है।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल, और वो कहीं ना कहीं बिल्कुल, बिल्कुल।
तो जो वही छाया, एक मिनट श्वेता जी, निश्चित रूप से वही छाया राहु केतु के रूप में माना जाता है।
हम्म।
राहु केतु कोई हमारे सिद्धांत में ग्रह नहीं है, उपछाया ग्रह है।
हम्म।
तो इनका जो एक तरह से जो इनकी छाया है ना, वो छाया मन मस्तिष्क को मलिन कर देती है और व्यक्ति जो है अपने स्थिति को कंट्रोल नहीं रख पाता है, जिसके कारण तमाम आपदाएं और तमाम युद्ध देखे गए हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। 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 पंडित विनोद भारद्वाज जी, ये बताइए कि तीन बजकर सत्रह मिनट बताया जा रहा है जब ये समाप्त हो जाएगा, तो उसके बाद जब ये ग्रहण काल समाप्त हो जाएगा उसके बाद लोगों को फिर क्या करना चाहिए?
कर सकते हैं। जी जी जी।
देखिए श्वेता जी, आ, क्योंकि सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के बारे में ऐसा कहा गया है शास्त्रों में कि यदि सूर्य ग्रहण का प्रभाव आपके ऊपर तभी होगा जब उसकी ऊर्जा, जब उसका ओज, जब उसका प्रकाश आपको प्राप्त होगा।
हम्म। हम्म।
तो क्योंकि हमारे भारत में तो इस समय इस समय रात्रि है, तो जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा इसका प्रभाव नहीं होगा।
नहीं दिख रहा है। हम्म।
तो इस तरह से जो है यहाँ के जो लोग हैं उनको बहुत कुछ करने की आवश्यकता नहीं है और ना तो इसका प्रभाव भारत के
नहीं, ये सवाल मेरा उन्हीं लोगों के लिए था जहां पर पड़ रहा है इसका असर और जहां भारतवंशी हैं।
जी जी जरूर, मैं उसका भी उत्तर देता हूं। देखिए, जब सूतक समाप्त होता है, जब सूर्य ग्रहण समाप्त होता है, सूर्य ग्रहण समाप्त होता है तो कुछ चीजों पे अपना असर छोड़ करके जाता है, जैसे जल।
हम्म। हम्म।
ऐसा देखा जाता है कि कि एक तरह से जलीय वस्तुओं पे अपना प्रभाव छोड़ के जाता है।
हम्म।
तो अगर आप जल भर के रखे हैं तो उसे फेंक दें। हो सकता है आप भोजन भी यदि आप बना के रखे हैं और उस पे उसका प्रभाव छूट सकता है, तो जो भोजन का भी जहां तक हो सके त्याग कर दें। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण चीज है कि आपका स्नान करना, क्योंकि आप स्नान से निश्चित रूप से पवित्र हो जाते हैं, आपके रोम के छिद्र खुल जाते हैं, जो भी नकारात्मक प्रभाव आपके जीवन में है वह नकारात्मक प्रभाव धुल जाता है।
हम्म। धुल जाते हैं। मनीष यहाँ पर हमारे।
और
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।